फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आपके ही अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत एस्ट्रो स्पेशल। जी हाँ, और जैसा आप जानते हैं एस्ट्रो स्पेशल में हम विभिन्न गोचरों पर, विभिन्न स्थितियों पर बात करते हैं। बात करेंगे आज एस्ट्रो स्पेशल में मासिक राशिफल की। अक्टूबर 2022 का पूरे महीने भर का मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल राशि अनुसार उपायों के साथ में। इस Monthly Horoscope में हम बात करेंगे अक्टूबर 2022 में मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की। साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार सरल उपाय पूरे महीने भर के, और इसके साथ साथ बात करेंगे ग्रह और गोचर की। ये आपको बताएंगे कि पूरे महीने भर में कौन सा ग्रह परिवर्तन हो रहा है, कौन सी राशि परिवर्तन हो रही है, क्या नक्षत्र परिवर्तन हो रहे हैं। इसके साथ साथ आपको बताएंगे विशेष पर्वों के बारे में, पूरे महीने भर के विशेष पर्व। साथ साथ बात करेंगे शुभाशुभ योगों की। जी हाँ, पूरे महीने भर में क्या शुभ योग बन रहे हैं, इनके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो चलिए मासिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। और ये मासिक राशिफल अक्टूबर 2022 का है। मासिक राशिफल शनिवार 1 अक्टूबर 2022 से शुरू होकर के और सोमवार 31 अक्टूबर 2022 तक का रहेगा। चलिए बात करते हैं, शुरुआत करते हैं ग्रह और गोचर के साथ में। इस महीने सूर्य का तुला राशि में गोचर सोमवार 17 अक्टूबर 2022 को शाम को सात बजकर छत्तीस मिनट पर होगा। मंगल का गोचर मिथुन राशि में रविवार 16 अक्टूबर 2022 को सुबह सात बजकर उनचास मिनट पर होगा। बुध का तुला राशि में गोचर बुधवार 26 अक्टूबर 2022 को दोपहर को एक बजकर पचपन मिनट पर होगा। गुरु का कोई गोचर इस महीने नहीं है। शुक्र का तुला राशि में गोचर मंगलवार 18 अक्टूबर 2022 को शाम को रात को नौ बजकर पचास मिनट पर होगा। इस महीने शनि का कोई गोचर नहीं है, राहु और केतु का भी कोई गोचर नहीं है। तो चलिए अब जानते हैं अक्टूबर 2022 में विशेष पर्वों के बारे में। देखिए, इस महीने रविवार 2 अक्टूबर 2022 को भानु सप्तमी और सरस्वती का आवाहन किया जाएगा। शारदीय नवरात्र के अंतर्गत भानु सप्तमी मनाई जाएगी और सरस्वती का आवाहन। सोमवार 3 अक्टूबर 2022 को नवरात्र की दुर्गाष्टमी है। शारदीय नवरात्र की बड़ा विशेष दिन है, सबसे खास दिन है और इसी दिन संधि काल पूजा भी की जाएगी। मंगलवार 4 अक्टूबर 2022 को महानवमी का पर्व किया जाएगा। इसी दिन कन्याओं का पूजन किया जाएगा और इसी दिन कन्याओं को भोजन भी कराया जाएगा। बुधवार 5 अक्टूबर सबसे खास दिन साल का, वन अमंग the, बुधवार 5 अक्टूबर 2022 को विजयादशमी और दशहरा पर्व मनाया जाएगा और इसी दिन विसर्जन भी करेंगे, जो भी आपने दुर्गा की स्थापना की है उसका। रविवार 9 अक्टूबर 2022 को शरद पूर्णिमा मनाई जाएगी, बहुत खास दिन, और इसी दिन से महालक्ष्मी जो है वो पृथ्वी पर रहेंगी पूरे एक महीने के लिए, रविवार 9 अक्टूबर को। और इसी इसी के दिन ही इसी दिन ही कोजागर मनाया जाएगा। गुरुवार 13 अक्टूबर 2022 को करवा चौथ मनाया जाएगा, सुहागने करवा चौथ का व्रत रखेंगी। सोमवार 17 अक्टूबर को माताएं जो है अपने पुत्रों और बच्चों के लिए अहोई अष्टमी का व्रत रखेंगी और इसी दिन तुला संक्रांति भी मनाई जाएगी। शुक्रवार 21 अक्टूबर 2022 को विधिवत रूप से सात दिवसीय दीपावली पर्व की शुरुआत हो जाएगी और इस दिन गौवत्स द्वादशी से शुरुआत होगी। 22 अक्टूबर शनिवार धनतेरस का महापर्व मनाया जाएगा, खरीदारी करने का पर्व। इसके बाद में रविवार 23 अक्टूबर को काली चौदस मनाई जाएगी। इस बार नरक चतुर्दशी यानी कि छोटी दीपावली और बड़ी दीपावली एक ही दिन मनाई जाएगी, वो होगा 24 अक्टूबर सोमवार का दिन, महापर्व दीपावली का, और इसी दिन नरक चतुर्दशी यानी कि छोटी दीपावली दोनों साथ मनाए जाएंगे। मंगलवार 25 अक्टूबर 2022 को सूर्य ग्रहण लग रहा है आंशिक। 26 अक्टूबर बुधवार के दिन गोवर्धन पूजा की जाएगी और इसी दिन भाई दूज भी मनाई जाएगी, दोनों एक साथ होंगे। शनिवार 29 अक्टूबर 2022 को लाभ पंचमी का पर्व मनाया जाएगा और रविवार 30 अक्टूबर 2022 को छठ पूजा की जाएगी। तो चलिए अब जानते हैं कि इस पूरे महीने में क्या शुभ योग मनेंगे। हम विशेष योगों के बारे में बात कर रहे हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग पूरे महीने भर में बता रहा हूं आपको, वो रहने जा रहा है रविवार 2 अक्टूबर को, रविवार 9 अक्टूबर को, मंगलवार 11 अक्टूबर को, बुधवार 12 अक्टूबर, रविवार 23 अक्टूबर, गुरुवार 27 अक्टूबर, शुक्रवार 28 अक्टूबर। ये सर्वार्थ सिद्धि योग रहने जा रहा है। इसके साथ साथ अमृत सिद्धि योग जो रहेगा वो रहेगा मंगलवार 11 अक्टूबर को, रविवार 23 अक्टूबर को। इस महीने में कोई भी विवाह मुहूर्त नहीं है और कोई भी विशेष रूप से ऐसा मुहूर्त नहीं है। हाँ, कुछ लोग इंगेजमेंट वगैरह कर सकते हैं, उसके लिए विजयदशमी का पर्व बहुत शुभ रहता है और साथ साथ धनत्रयोदशी का यानी कि धनतेरस का। तो चलिए अब मासिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। आपको बताएंगे पूरे महीने भर का आपका हाल और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि आप क्या उपाय करने हैं महीने भर तक। शुरुआत करते हैं पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। अक्टूबर कुछ नकारात्मक रह सकता है, कारोबारी जोखिम ना लें, घरेलू मुद्दे सुलझेंगे, अपनी भाषा पर थोड़ा काबू रखें, संतान की सेहत की चिंता रहेगी, दाम्पत्य से मतभेद सुलझेंगे। उपाय ये करें कि हर गुरुवार भगवान विष्णु पर गुड़ चना चढ़ाएं। बात करेंगे दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की। अक्टूबर रोगकारी रहेगा, सेहत नरम रहेगी, खर्चों में वृद्धि होगी, निवेश से बचें, घरेलू विवाद से सतर्क रहें, गाड़ी थोड़ी सी स्लो चलाएं, दुर्घटना के योग हैं। उपाय ये करें कि हर शनिवार देवी महाकाली के निमित्त तेल का दीपक जलाएं।
तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। अक्टूबर सुखद रहेगा, कारोबारी लाभ होगा, सुख सुविधा पर खर्चा बढ़ेगा, संतान को सफलता मिलने से आप प्रसन्न रहेंगे, जल्दबाजी में कोई भी फैसले लेने से बचें। उपाय ये करें कि हर शनिवार भगवान भैरव पर लौंग चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। अक्टूबर फलदायक रहेगा, परिवार में खुशहाली रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे, माता पिता की सेहत पर ध्यान दें, जीवन साथी की भावनाएं आहत ना करें। उपाय ये करें कि हर गुरुवार शिवलिंग पर पीले फूल चढ़ाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। अक्टूबर सफलतादायक रहेगा, व्यापार में अधिक लाभ होगा, परिवार में शुभ कार्य पूरे होंगे, बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा, अति भावुकता से बचें। उपाय ये करें कि हर मंगलवार देवी चामुंडा पर सिंदूर चढ़ाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। अक्टूबर मिला जुला रहेगा, सांसारिक संबंध मधुर बनेंगे, संपत्ति से लाभ होगा, सामाजिक प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी, दाम्पत्य में छुटपुट बातों को तूल देने से बचें। उपाय ये करें कि हर शुक्रवार देवी लक्ष्मी पर खीर का भोग लगाएं। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। अक्टूबर कष्टकारी रहेगा, हड्डी के पुराने रोग जो है वो परेशान आपको कर सकते हैं, अत्यधिक खर्चों के योग हैं, धन निवेश से बचें, निजी जीवन कुछ अशांत रहेगा, दाम्पत्य कलह से बचने की मैं सलाह देता हूं। उपाय ये करें कि हर बुधवार देवी दुर्गा पर मिश्री का भोग लगाएं। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। अक्टूबर मिश्रित रहेगा, बड़ा कारोबारी लाभ होगा, चोट चपेट के प्रति सतर्क रहें, भाषा पर काबू रखें, विवादों से बचें, दाम्पत्य में कड़वाहट आएगी। उपाय ये करें कि हर सोमवार शिवलिंग का दूध से अभिषेक करें। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। अक्टूबर लाभकारी रहेगा, कारोबारी प्रगति होगी, आर्थिक परेशानी दूर होगी, जीवन साथी की सेहत कुछ नरम रह सकती है, घर पर रिश्तेदारों का आना जाना रहेगा। उपाय ये करें कि हर रविवार सूर्य पर तांबे के लोटे से जल चढ़ाएं। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। अक्टूबर सफल रहेगा, घर में शुभ कार्य होने के योग हैं, कारोबारी यात्रा लाभ देगी, सामाजिक रुतबे में कमी आएगी, जीवन साथी पूरा सहयोग देगा। उपाय ये करें कि हर बुधवार भगवान विष्णु पर हरे फल चढ़ाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। अक्टूबर खुशनुमा रहेगा, परिजनों के साथ में पिकनिक पर जा सकते हैं, कार्य सफल रहेंगे, आर्थिक समस्याओं में दोस्त आपकी मदद करेंगे, संपत्ति में लाभ के योग हैं। उपाय ये करें कि हर शुक्रवार महालक्ष्मी पर इत्र चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। अक्टूबर बेहतर रहेगा, धन पक्ष सुधरेगा, सुखों में वृद्धि होगी, फंसा हुआ धन मिलेगा, पिता मदद देंगे, खान पान पर ध्यान दें, पेट के विकार परेशान करेंगे। उपाय ये करें कि हर मंगलवार हनुमान मंदिर में जलेबी या इमरती का भोग लगाएं। तो दोस्तों ये था मासिक राशिफल अक्टूबर 2022 का। और ये जो मासिक राशिफल रहा है ये रहा है शनिवार 1 अक्टूबर 2022 से लेकर के सोमवार 31 अक्टूबर 2022 तक का। इसमें हमने बात की ग्रह गोचर की, विशेष पर्वों की, शुभ योगों के बारे में बताया और बताया पूरे महीने भर का मासिक राशिफल। कल आपसे फिर मुलाकात होगी किसी और विशेष टॉपिक के साथ में। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।